Hi guys, welcome to Right Academy classes. मैं हूं रमेश कुमार और आज हम लोग करेंगे कृषि एवं प्रौद्योगिकी के तहत test number four. Okay, agriculture and technology का टेस्ट फोर। इसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, कैंकर रोग किस फल की चिंताजनक समस्या है? ए संतरा, बी नींबू, सी मौसमी एंड डी चकोतरा। तो किसकी है? नींबू की। कौन सा फल उष्णकटिबंधीय नहीं है? ए अखरोट, बी नारियल, सी सेब एंड डी काजू। ओके, तो कौन सा नहीं है? सेब जो है उष्णकटिबंधीय फल नहीं है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, आम की बेमौसमी किस्म कौन सी है? यानी ऑफ सीजन जो इसकी वैरायटी है कौन सी है? A Niranjan, B Alphonso, C Arka Surya and D Benishan. Okay, तो कौन सी है इसकी ऑफ सीजन फसल यानी कि variety? Niranjan. Okay, question number four, vitamin B one का धनी स्रोत कौन सा फल है? ए काजू, बी करौंदा, सी अमरूद एंड डी पपीता। ओके, तो कौन सा है? काजू। क्वेश्चन नंबर फाइव, बाथरूम फल है पपीता, केला, आम, अमरूद। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा है? आम। इसका निकनेम बाथरूम फल के रूप में जाना जाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स, आम का कुरचना रोग के रोग रोधी आम की किस्म है? ए बहादुरन, बी इलायची, सी एलिव एंड डी उपरोक्त सभी। ओके, तो कौन सी हैं? उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर सेवन, आम की सीडलेस बीज रहित वैरायटी है। Okay, A Sindhu, B Ratna, C Niranjan and D Pusa Surya. Okay, तो कौन सी है इसकी? सिंधु। सिंधु जो है सीडलेस है, बीज रहित वैरायटी है आम की। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से किसमें ब्लीचिंग क्रिया की जाती है? ए फलों में, बी सब्जियों में, सी दोनों में एंड डी किसी में भी नहीं। ओके, तो करेक्ट आंसर कौन सा है? सब्जियों में, B option. Question number nine, फलों में पैक्टिज की मात्रा ज्ञात करने हेतु किस यंत्र का उपयोग करते हैं? A refractometer, B hydrometer, C lactometer and D gel meter. Okay, तो किसका यूज करते हैं? जेल मीटर का। क्वेश्चन नंबर टेन, कौशल किस फसल की उन्नत प्रजाति है? ओके, ए चना, बी कपास, सी मूंगफली एंड डी गेहूं। ओके, तो जो कौशल है किसकी है? मूंगफली की एक उन्नत प्रजाति की फसल है। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन, दक्षिण भारत में उच्च कृषि उत्पादकता का क्षेत्र पाया जाता है। ए केरल तट, बी तमिलनाडु तट, सी तेलंगाना एंड डी विदर्भ में। ओके, तो कहाँ पाया जाता है? तमिलनाडु तट पर। क्वेश्चन नंबर इलेवन, भारत में सर्वाधिक कॉफ़ी उत्पादक राज्य है। A Assam, B Karnataka, C Kerala and D Tamil Nadu. Okay, तो कौन सा है? कर्नाटक। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल है? ए मसूर, बी अलसी, सी सरसों एंड डी सोयाबीन। ओके, तो कौन सी फसल है खरीफ की? सोयाबीन। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से किसमें विटामिन की मात्रा सर्वाधिक होती है? ए पत्ता गोभी, बी गाजर, सी फूल गोभी एंड डी पालक। ओके, तो सर्वाधिक किसमें होती है? पालक में विटामिन की मात्रा होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, केले के वृक्ष का प्रसारण किस विधि द्वारा करते हैं? ए क्राउन, बी सोट भुस्तारी या water suckers, C budding and D इनमें से कोई नहीं। तो कौन से करते हैं? सोट भुस्तारी या water suckers. Question number fifteen, अखरोट में कुल वसा का प्रतिशत होता है? A sixty nine point eight percent, B eighty four point four percent, C sixty four point four percent and D sixty eight point four percent. Okay, तो करेक्ट आंसर है सिक्सटी फोर पॉइंट फोर परसेंट इसमें वसा होती है, फैट होती है अखरोट में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, आम का खाया जाने वाला भाग कौन सा है? ए बाह्य फलभित्ति, बी अंतः फलभित्ति, सी मध्य फलभित्ति एंड डी उपरोक्त सभी। ओके, करेक्ट आंसर है मध्य फल भित्ति। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, कौन सा शहर बागों का नगर के नाम से प्रसिद्ध है? Allahabad, B Kanpur, C Lucknow and D Shahjahanpur. Okay, तो कौन सा शहर प्रसिद्ध है? लखनऊ। क्वेश्चन नंबर एटीन, फलों का फटना किस फल की एक महत्वपूर्ण समस्या है? ए लीची, बी बेर, C cherry and D उपरोक्त सभी। ओके, तो करेक्ट आंसर है उपरोक्त सभी। ये तीनों फलों में ये समस्या होती है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, आम की कौन सी ऐसी किस्म है जो रसोई उद्यान अर्थात किचन गार्डनिंग के लिए उपयुक्त मानी जाती है? A Alphonso, B Chausa, C Dasheri and D Amrapali. Okay, तो कौन सी फसल है, सॉरी वैरायटी है? आम्रपाली, ऐसी किस्म है जो किचन गार्डनिंग के लिए उपयुक्त मानी जाती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, फलों में अधिकतर कौन सी शर्करा पाई जाती है? A glucose, B fructose, C sucrose and D उपरोक्त सभी। ओके, तो इसका करेक्ट आंसर है fructose. Question number twenty one, नींबू जाति के फलों में सिट्रस कैंकर का कारण है, वो है लग गया, वो है, है। ओके, ए माइकोप्लाज्मा, बी जीवाणु, सी कवक and D nematode. Okay, correct answer कौन सा है? बी जीवाणु। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, भारत में सर्वाधिक किस फल का उत्पादन होता है? ए अमरूद, बी केला, सी आम एंड डी अंगूर। तो किसका होता है? केला का। Okay, question number twenty three, पपीते के फलों में पीला रंग किस पिगमेंट के कारण होता है? A anthocyanin, B xanthophyll, C caricaxanthin and D beta carotene. Okay, correct answer है C caricaxanthin. Question number twenty four, Kalyan Sona एक किस्म है चावल की, बी मक्का की, सी गेहूं की एंड डी ज्वार की। तो किसकी है? गेहूं की एक प्रसिद्ध किस्म है Kalyan Sona. Okay, question number twenty five and last, निम्नलिखित में से कौन सा फल शुगर रोगी के लिए अमृत माना जाता है? ए जामुन, बी आम, सी अमरूद एंड डी बेल। तो कौन सा माना जाता है? जामुन। ओके गाइस, हम लोगों ने जो कृषि और टेक्नोलॉजी का कृषि एवं प्रौद्योगिकी यानी हम लोगों ने टेस्ट फोर कंप्लीट कर लिया। होप आपको ये क्वेश्चन पसंद आ रहे होंगे। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको सभी वीडियो नोटिफिकेशन के थ्रू प्राप्त होते रहेंगे। Okay, thank you.